डियर स्टूडेंट्स, हम लोग अर्लियर मॉड्यूल्स में देख चुके हैं कि what is document object model. Let's have a look at it again, और हम लोग फिर ये देखेंगे कि जावास्क्रिप्ट के थ्रू हम लोग डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल को कैसे एक्सेस करते हैं। ये हम लोगों ने डिस्कस किया था कि किसी भी एचटीएमएल डॉक्यूमेंट को हम लोग एक डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इनफैक्ट uh, हमारे पास कोई भी एक्सएमएल डॉक्यूमेंट हो तो उसे हम लोग एक ट्री की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं और उसे हम लोग इवन मतलब डॉम के थ्रू, जावास्क्रिप्ट के थ्रू हम लोग उसको एक्सेस भी कर सकते हैं। जब हम लोग एचटीएमएल डॉक्यूमेंट को as a DOM tree represent करते हैं तो ट्री हमारे पास एक डाटा स्ट्रक्चर है और वो डाटा स्ट्रक्चर हमारे पास जावास्क्रिप्ट के अंदर एक्सेसिबल हो जाता है। और जब हमारे पास ये जावास्क्रिप्ट के अंदर एक्सेसिबल हो जाता है तो फिर हम लोग इस ट्री के अंदर मैनिपुलेशंस कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, उसके अंदर नए एलिमेंट्स ऐड कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग को रिमूव कर सकते हैं। उन जब हम लोग डॉम ट्री के अंदर से एलिमेंट्स को मैनिपुलेट करेंगे तो उसका इम्पैक्ट हमारे पास एचटीएमएल डॉक्यूमेंट के ऊपर होगा। तो वो जो चेंजेस हम लोग डॉम ट्री के अंदर जावास्क्रिप्ट के थ्रू करेंगे वो हमारे पास वेब पेज के अंदर रिफ्लेक्ट हो रही होंगी। Here is an example of a DOM tree. ये हमारे पास एक एचटीएमएल डॉक्यूमेंट है। जब हम लोग डॉम ट्री को जावास्क्रिप्ट के थ्रू हम लोग एक्सेस कर रहे होंगे तो जो हमारे पास मेन वेरिएबल होगा जिसके थ्रू एक्सेस करेंगे वो हमारे पास डॉक्यूमेंट होगा। तो document represents the document object model DOM object for the HTML page on which we are working. So ये हमारे पास डॉक्यूमेंट हो गया। फिर उसके बाद हर जो एलिमेंट है वो एक नोड बन जाएगा। एचटीएमएल एक नोड है, हेड एक नोड है, मेटा, टाइटल्स, ये सब नोड्स हैं। जो नोड्स हमारे पास ट्री में एक लेवल पे होंगी उसको हम लोग सिबलिंग नोड्स कहेंगे। जो हमारे पास एक नोड के चिल्ड्रन होंगे वो हमारे पास चिल्ड्रन नोड्स कहलाएंगे। जिस तरह बॉडी के हमारे पास चिल्ड्रन कौन से हैं, H one, P, image, H two, ये इसके चिल्ड्रन नोड्स हैं। और फिर हमारे पास किसी एक नोड की जो पेरेंट नोड है we will call it call it a parent node. तो ये हमारे पास बिल्कुल ये जो डॉम ट्री है ये रिफ्लेक्शन है हमारे पास इस एचटीएमएल कोड की। इस ट्री को हम लोग जो है वो जावास्क्रिप्ट के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं यूजिंग द डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट. हमारे पास जब नोड्स क्रिएट होती हैं एक डॉम ट्री की, जब एक्चुअली हम लोग ट्री मेमोरी में क्रिएट कर रहे होते हैं तो हमारे पास हर एक चीज़ नोड बन जाती है, चाहे वो हमारे पास कोई एलिमेंट है, चाहे वो टेक्स्ट है, चाहे वो स्पेसेस हैं, न्यू लाइन करेक्टर्स हैं, एवरीथिंग बिकम्स अ नोड। जिस तरह यहाँ पे अगर हम लोग एक एग्जांपल लें, एक पैराग्राफ का टैग है, उसके अंदर हमारे पास एंकर का टैग है। ये जस्ट हमारे पास टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की वजह से रैप हो गया, वरना this anchor tag should in the code it appear, let's say it appears after in, right, इस तरह करके हमारे पास अपीयर हो रहा है। फिर हमारे पास सेंट्रल पार्क है, टेक्स्ट है कुछ, एंकर टैग क्लोज हो रहा है, फिर हमारे पास न्यू लाइन है और फिर पैराग्राफ टैग क्लोज हो रहा है। इसका हमारे पास डॉम ट्री कैसे बनेगा?
बाय द वे जब हम लोग कहते हैं कि डॉम ट्री बनेगा तो ऑटोमेटिकली हमारे पास ब्राउज़र जो है वो इस चीज़ को हैंडल कर रहा होता है और क्रिएट कर रहा होता है। तो हमारे पास ये जो पी है this would be an element node because it represents an HTML element. अब इसके अंदर हमारे पास जो शुरू में टेक्स्ट आ रहा है, अब ये टेक्स्ट जो है वो हमारे पास जो टेक्स्ट है उसकी अपनी एक नोड बनेगी, उसे हम लोग टेक्स्ट नोड कहेंगे। तो ये हमारे पास ये जो टेक्स्ट है इसकी एक टेक्स्ट नोड बन गई। इसके बाद हमारे पास एंकर टैग शुरू हो रहा है, तो फिर हमारे पास इसका पी का एक दूसरा चाइल्ड शुरू हो जाएगा which would be an anchor tag. तो हमारे पास फिर ये एंकर टैग होगा। एंकर टैग के अपने हमारे पास जो हैं वो कुछ चिल्ड्रन होंगे, जैसा उसका एट्रीब्यूट है वो भी एक चिल्ड्रन बन जाएगा, उसे हम लोग एट्रीब्यूट नोड कहेंगे। जो एंकर टैग के अंदर टेक्स्ट यूज़ हो रहा है वो भी हमारे पास एक चाइल्ड बन जाएगा, जिस तरह इसके अंदर सेंट्रल पार्क है तो वो हमारे पास एक टेक्स्ट नोड बन जाएगी। फिर हमारे पास एंटर है, कुछ स्पेसेस हैं, न्यू लाइन है। अब ये भी जो न्यू लाइंस और स्पेसेस हैं ये भी हमारे पास टेक्स्ट बनती हैं, नोड बनती हैं, तो ये हमारे पास टेक्स्ट नोड के अंदर आ जाएगा, जिसके अंदर हमारे पास ये एंटर और अगर हम लोगों ने स्पेसेस दी हुई हैं तो वो स्पेसेस इसके अंदर आ जाएंगे। तो ये एक एग्जैक्ट डिमॉन्स्ट्रेशन है कि हमारे पास किस तरह मेमोरी के अंदर ट्री क्रिएट होगा, और इसके अंदर कुछ हमारे पास एलिमेंट नोड्स होंगी, कुछ हमारे पास टेक्स्ट नोड्स होंगी, कुछ हमारे पास एट्रीब्यूट नोड्स होंगी। मुख्तलिफ़ किस्म की नोड्स को मिला के ये हमारे पास ट्री बनेगा। डॉम से रिलेटेड जो हमारे पास डाटा टाइप्स हैं, document would be used to represent the whole document. उसके अंदर फिर हमारे पास जो नोड है, an element can be a node as well as some text can be a node. तो उस ट्री के जितनी भी हमारे पास नोड हैं we access them using the node object, उसके लिए हमारे पास नोड होगी। अगर हमारे पास मल्टीपल नोड्स हैं, जिस तरह हम लोग कहें कि एक नोड के हमें तमाम, एक एलिमेंट के तमाम चिल्ड्रन मिल जाएँ, तो वो एक कलेक्शन ऑफ नोड्स होगी, तो वो हमारे पास नोड लिस्ट की फॉर्म में हमें वो अवेलेबल होगी। तो this is an array of nodes. फिर एलिमेंट जो है वो स्पेसिफिकली हमारे पास एच टी एम एल के किसी एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, जिस तरह लास्ट एग्जांपल के अंदर पी एक एलिमेंट था, ए एक एलिमेंट था। और फिर हमारे पास एट्रीब्यूट नोड्स होंगी कुछ, जिसके अंदर हमारे पास अगर एक एलिमेंट के कुछ एट्रीब्यूट्स हैं तो वो भी हमारे पास एज नोड जो है वो रिप्रेजेंट होंगे। तो इन सारी ऑब्जेक्ट्स के लिए हमारे पास डाटा टाइप्स डिफाइंड हैं और इनके थ्रू हम लोग डॉम को एक्सेस करेंगे और मैनिपुलेट करेंगे।